हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और अपनी स्टडी अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज बच्चों हम अपना फर्स्ट लेसन पढ़ने वाले हैं, जो हमारी क्लास टेंथ की इंग्लिश रीडर का फर्स्ट फ्लाइट जो हमारी बुक है उसका पहला लेसन है a letter to God, right, जिसके राइटर हैं इंग्लिश के एक greatest poet GL Fuentes, जो वास्तव में मैक्सिकन राइटर थे। तो बच्चों आज हम इसमें पढ़ेंगे कि किस प्रकार से यदि एक इंसान किसी पे अच्छे से विश्वास करता है, उसका विश्वास किसी पर भी अगर अटूट है, तो ये बात एकदम हंड्रेड परसेंट क्लियर है कि उसकी पूर्ति अवश्य होने वाली है। इस पाठ के माध्यम से एक हमारा फार्मर है जिसके विषय में राइटर बताना चाह रहा है कि किस प्रकार से उसकी फसल नष्ट हुई और फिर किस प्रकार से वो उस फसल के हर्जाने के रूप में समझ लीजिए जो कुछ प्राप्त करना चाहता था वो किसी इंसान से मदद नहीं मांगता, बल्कि चूंकि वो वहां पर दिखाना चाहता है कि वो ईश्वर में परम बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा विश्वास, जिसे कहते हो अटूट विश्वास। ईश्वर में विश्वास कैसा? अटूट विश्वास, राइट। तो चलिए अब किस प्रकार से उसकी फसल नष्ट हुई और कैसे कैसे उसने ईश्वर से मदद प्राप्त की, मदद में उसे क्या प्राप्त हुआ या नहीं हुआ, इसको हम पाठ को स्टडी करके जानते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पैराग्राफ नंबर वन, लेसन स्टार्ट होता है यहाँ से। The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of low hill, right. The house, घर, यहाँ पे जो डैश लगा हुआ है यहाँ पर एक वर्ड छिपा है, देखें हाउस एक निर्जीव निर्जीव चीज है, प्लेस है, और उसके लिए हमने यहाँ पर एक कंजंक्शन छिपा रखा है। डैश का मतलब जो, विच, जो। तो घर, द ओनली वन, जो इकलौता, ओनली वन का मतलब एकमात्र, एकलौता, in the entire valley, entire का मतलब होल वैली, संपूर्ण, पूरी, वैली मीन्स घाटी, इंटायर मीन्स संपूर्ण। एक एक मीनिंग के साथ क्लियर करूंगा, अच्छे से आप ध्यान दें। तो जो घर था वो पूरी घाटी में एकमात्र था, अकेला, इकलौता था। सेट, वैसे बच्चों सेट मीन्स आप सभी जानते हैं बैठना होता है, लेकिन आपको पता है घर कोई सजीव तो है नहीं जो बैठेगा, ये कोई सजीव नहीं है जो बैठेगा, तो फिर समझ जाएं ये स्थित था। यहाँ पर सेंस होगा सेट का स्थित था।
तो घर जो पूरी घाटी में एकमात्र था और जो स्थित था कहाँ पर? Crest of low hill. Low means निचली, हिल मीन्स पहाड़ी, क्रेस्ट मीन्स चोटी। एक पहाड़ी की निचली, ये जो पहाड़ी है उस पहाड़ी की निचली चोटी पर, जो सबसे नीचे रह, पहाड़ी की जो चोटी थी, जो सबसे नीचे वाली चोटी थी, वहां पर एक घर था जो अकेला घर था, वही एक घर स्थित था, राइट। पूरा एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। घर जो पूरी घाटी में एकमात्र घर था और जो एक निचली पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। ओके, एक ही मीनिंग के साथ आपको बताया जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। From this height one could see, from से this height इस ऊंचाई से, वन, यहाँ पर वन का मतलब है कोई भी व्यक्ति, कोई भी, ऐसा नहीं कि एक, यहाँ पर वन का सेंस रहता है कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी होता तो अगर उस ऊंचाई पे जाता जिस ऊंचाई पे वो घर था वहां पर वो जाता और खड़ा हो जाता, तो उस ऊंचाई से वन could see, कोई भी देख सकता था। क्या? The river, नदियां देख सकता था, जो वहां नदी बहती थी उस नदी को देख सकता था। And the field of ripe corn dotted with the flower that always promised a good harvest. तो उस ऊंचाई से कोई भी व्यक्ति वहां की नदी की, नदी को अच्छे से देख सकता था। और पके हुए, आप चाहे धान के, कॉर्न का मतलब सभी सोचते हैं सिर्फ मक्का ही होता है, ऐसा नहीं, कॉर्न का मतलब मक्का, ज्वार, बाजरा, इन सभी के बीज को कॉर्न कहते हैं। तो, तो जो आप अच्छे से समझ रहे होंगे कि जो पूरा वहां का पूरी जो घाटी थी वहां पर एक घर है, मात्र एक घर, और वो कहाँ है? निचली पहाड़ी की चोटी पर है। और उस ऊंचाई पर अगर कोई भी व्यक्ति जाता और वहां से वो क्या देख सकता था? नदी देख सकता था और पके हुए अनाज, धान कह सकते हो, मक्का के खेत कह सकते हो, ऐसा कुछ, राइट। जो डॉटेड विथ, वैसे डॉट मीन्स आप जानते हैं बिंदु होता है, लेकिन जब विथ लग गया तो इसका डॉटेड विथ का एक अलग ही मीनिंग निकलेगा। लदे हुए थे, क्या लदे थे, कौन सी चीज से? फ्लावर्स, जिस पर फूल आए हुए थे। That always promised a good harvest, जो हमेशा ही एक सबसे अच्छी फसल होने का वादा करते थे। यानी आप जानते हैं जैसे आम या अन्य फसलें पहले डायरेक्टली उसमें बीज उत्पन्न नहीं होते, बल्कि उसमें पहले फूल आता है। तो वो जो फूल फसल पे आई थी, तो वो फूल आने का मतलब था कि फसल बहुत अच्छी होने वाली थी, राइट। तो यहाँ पर राइटर कहता है कि जो खेत थे, चाहे वो धान के कहें या मक्का के, दोनों में ही फूल आते हैं, और वो फूलों से लदे हुए थे। ऐसा कोई भी व्यक्ति उस पहाड़ी की ऊंचाई से देख सकता था, राइट। चलिए, the only thing the earth needed was a downpour or at least a shower. The only thing एकमात्र, ओनली एकमात्र चीज, द अर्थ नीडेड धरती को आवश्यकता थी, एकमात्र चीज थी जिसको धरती को आवश्यकता थी, वाज वो क्या थी, वो थी डाउनपोर, या तो मूसलाधार बारिश हो जाए, आर मीन्स अथवा या तो एटलीस्ट या फिर कम से कम अ शावर बौछारें ही पड़ जाएं। अगर मूसलाधार बारिश हो जाए तो बहुत अच्छा, लेकिन नहीं होती है तो कम से कम बौछारें ही पड़ जाएं, राइट। थ्रू आउट द मॉर्निंग, पूरी सुबह के समय, थ्रू आउट द मॉर्निंग पूरी सुबह के दौरान, सुबह के समय, Lencho, Lencho who knew his fields intimately had done nothing else but see the sky towards the north east. तो कहता पूरी सुबह के दौरान लेंचो ने केवल और केवल कौन सा काम किया, अपने खेतों के पास गया और उत्तर पूर्व की दिशा में आकाश की तरफ, कौन सी, नॉर्थ ईस्ट में उत्तर पूर्व की दिशा में, टुवर्ड्स आकाश की तरफ, टुवर्ड्स मीन्स की तरफ, स्काई मीन्स आकाश। तो वो गया और केवल और केवल आसमान को निहारता रहा। क्यों निहारता रहा? ताकि कहीं दिख जाए बादल का टुकड़ा जो बारिश करने वाला हो। तो सारी सुबह लेंचो अपने खेतों के नज़दीक गया और वहां पर जा करके उसने उत्तर पूर्व दिशा में आकाश की ओर देखना शुरू किया और वो बार बार ऐसा करता रहा, यानी लगातार वो बस एक ही काम कर रहा था, आसमान को देख रहा था कि कहीं बादल के टुकड़े आए और बारिश हो जाए, राइट।